महाराष्ट्र विधान सभा चुनाव की तारीखों का एलान जल्द ही होने वाला है ऐसे में महायूती और महाविकास आगाडी में मुख्यमंत्री का चहरा कौन होगा ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है इस बीच महाराष्ट्र के उपमुख्यमंत्री और बीजेपी के वरिष्ट नेता देवेंद्र फडनविस का महायूती के सीएम फेस को लेकर बयाम सामने आया देवेंद्र फटनविस ने कहा महायूती में सीम के चहरे को लेकर कोई विवाद नहीं है मुख्यमंत्री एकनाथ चिंदे सरकार के प्रमुख है और इसी सरकार को सामने रखकर हम चुनाव में जा रहे हैं चुनाव के बाद चिरसेना अधिक्ष एकनाथ चिंदे एंसीपी के अधिक्ष अजीत पवार और हमारा संसीर्दिय बोर्ड इस पर फैसला लेगा इसमें जो भी तय होगा वही सभी को मंजूर होगा महाराष्ट विधान सभा चुनाव की तारिकों का एलान जल्द ही होने वाला है ऐसे में महायूती और महाविकास आगाडी में मुख्यमंत्र का चहरा कौन होगा यह सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है इस बीच महाराष्ट के उपमुख्यमंत्रि बीजेपी के वरिश्ट नेता देवेंद्र फड्नविस का महायूती के सीम फेस को लेकर बयान सामने आया देवेंद्र फड्नविस ने कहा महायूती में सीम के चहरे को कोई विवाद नहीं है मुख्यमंत्री एकनाचिंदे सरकार के प्रमुख है और इसी सरकार को सामने रखकर हम चुनाव में जा रहे हैं चुनाव के बाद चिरसेना अर्दिक्ष एकनाचिंदे इंसीपी के अधिक्ष अजीत पवार और हमारा संसीर्दिय बोर्ड इस पर फै दूर होगा